हेलो दोस्तों, I hope आप सब लोग काफी अच्छे से होंगे। मैं हूं शाहिद और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel the bookshelf में। तो दोस्तों बात चालू करते हैं मार्टिन लूथर किंग जूनियर के एक कोटेशन से, जिसके अकॉर्डिंग हम इतिहास को नहीं बनाते हैं बल्कि हमारा इतिहास हमें बनाता है। आज से करीब पच्चीस लाख साल पहले पैदा होने वाले इंसान की ऑस्ट्रेलोपिथेकस स्पीसीज को इस बात का अंदाजा भी नहीं होगा कि इतने दिन बाद भी उनके बच्चे के बच्चे के बच्चे के बच्चे डैश डैश बच्चे हाथों में मोबाइल लेकर उनके बारे में यह वीडियो देख रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आज हम जानने वाले हैं मानव सभ्यता और उसके इतिहास के बारे में। होमोसेपियंस यानी इंसान पच्चीस लाख साल पहले ईस्ट अफ्रीका में एप की एक प्रजाति ऑस्ट्रेलोपिथेकस से डेवलप हुए थे, पर इसी वक्त ह्यूमंस की कई और स्पीसीज दुनिया के अलग अलग जगहों पर विकसित हो रही थी, जैसे एशिया में होमो इरेक्टस, इंडोनेशिया जावा इलाकों में होमो सोलेंसिस और यूरोप की ठंडी जगहों में रहने वाले निएंडरथल्स। इन लगभग तीन लाख साल पहले तक यह सारी स्पीसीज समय के साथ गायब हो गई और सिर्फ होमो SAPIENS ही इस दुनिया में जीवित रह पाए। अब ऐसा क्यों हुआ, इसके लिए साइंटिस्ट दो बातें बताते हैं। पहली, रिप्लेसमेंट थ्योरी, जो हमें बताती है कि होमो SAPIENS दूसरी प्रजातियों से ज्यादा इंटेलिजेंट होते थे। वो क्लाइमेट में होने वाले चेंजेस को औरों की अपेक्षा कुछ ज्यादा अच्छे से अडॉप्ट करते थे और वह टूल्स या औजारों को भी बनाने में काफी माहिर थे। धीरे धीरे होमो SAPIENS की पॉपुलेशन बढ़ने के साथ ईस्ट अफ्रीका में जब उन्हें खाने के रिसोर्सेस कम पड़ने लगे और उन्होंने दूसरी जगह पर माइग्रेट करना चालू किया, तो हो सकता है कि होमो SAPIENS जहां भी गए वहां की दूसरी मानव प्रजातियों को मार करके खत्म कर दिया हो और इस तरह से धरती पर सिर्फ होमो SAPIENS ही एकमात्र मानव की प्रजाति बची हो। अब बात करते हैं दूसरी थ्योरी के बारे में, जिसे हम इंटरब्रीडिंग थ्योरी कहते हैं, जिसके अकॉर्डिंग होमो SAPIENS ने दूसरी मानव प्रजातियों के साथ संबंध बनाए हो और वह स्पीसीज धीरे धीरे होमो SAPIENS में मर्ज हो गई हो। और अब इस दूसरी थ्योरी के साइंटिफिक प्रूफ भी मिलते हैं। यूरोपियन लोगों का डी एन ए में एक से चार परसेंट तक निएंडरथल स्पीसीज का डी एन ए होता है, पर इसमें से चाहे उस वक्त जो भी बात हुई हो, सच तो यह है कि आज सिर्फ होमो SAPIENS ही इस दुनिया में पाए जाते हैं और न केवल वह इस दुनिया पर राज करते हैं बल्कि अब तो अंतरिक्ष में भी होमो SAPIENS ने धूम मचा के रखी है। दोस्तों यह बातें मैं आपको yuval noah harari द्वारा लिखी गई बुक sapiens से बता रहा हूँ। देखिए, आप इस बुक का साइज देखकर प्लीज कुछ सोचने मत लगिएगा। पहले आप इस वीडियो को देखिए, मैंने इस वीडियो में बहुत अच्छे से इस बुक को समराइज किया है। इसके बाद अगर आपको इस बुक को और अच्छे से पढ़ना है तो आप इसे खरीद भी सकते हैं। इसका प्राइस काफी ज्यादा है, इसे मैंने अमेज़न से छह सौ रुपए में खरीदा है, लेकिन यह बुक मेरी जिंदगी की टॉप फाइव में से फोर्थ नंबर की बुक है, इसलिए मैं आपको जरूर कहूंगा कि अपनी लाइफ में इस बुक को एक बार तो जरूर पढ़िएगा। अब ज्यादा देर न करते हुए बुक की समरी को कंटिन्यू करते हैं।
तो दोस्तों, एक साधारण ऐप से इस प्लेनेट को जीतने के अपने इतिहास में होमो SAPIENS चार मेन रिवॉल्यूशन से होकर गुजरे हैं। इनमें से पहला है कॉग्निटिव रिवॉल्यूशन। देखिए, कॉग्निटिव का मतलब होता है चीज़ों को जानने और लोगों से बात करने की कला, और यह कॉग्निटिव रिवॉल्यूशन सिर्फ और सिर्फ हमारे ब्रेन के डेवलपमेंट के साथ पॉसिबल हो पाया। शुरुआत में होमो SAPIENS फूड चेन का बस एक हिस्सा हुआ करते थे। वह अपने से कमजोर जानवरों को मारते थे और उन्हें खा जाते थे, और होमो SAPIENS से ज्यादा ताकतवर जानवर होमो SAPIENS को मारकर खा जाते थे। लेकिन जैसे ही होमो SAPIENS ने फायर को डिस्कवर किया, यह सिचुएशन पूरी तरह से बदल गई। The discovery of fire के पहले तक होमो SAPIENS मांस को कच्चा खाते थे, जिसे खाने के लिए उनके बड़े बड़े दांत होते थे और कच्चे मांस को चबाने और डाइजेस्ट करने में भी बहुत ज्यादा टाइम लगता था। पर डिस्कवरी ऑफ फायर के बाद होमो SAPIENS मांस को पकाकर खाने लगे, जिससे उनके दांत छोटे होने लगे और इंटेस्टाइन भी छोटी होने लगी और दिमाग पहले से ज्यादा डेवलप होने लगा। पर यहाँ पर एक बात आती है, फायर का यूज तो होमो इरेक्टस भी करते थे, तो फिर उनका कॉग्निटिव डेवलपमेंट इतना अच्छे से क्यों नहीं हुआ? क्योंकि होमो SAPIENS ने डिस्कवरी ऑफ फायर के अलावा एक और स्किल को अपने अंदर डेवलप किया था। यह वह स्किल थी जो होमो इरेक्टस अपने बीस लाख साल के इतिहास में डेवलप नहीं कर पाए थे। यह था लैंग्वेज और कम्युनिकेशन स्किल। लैंग्वेज डेवलप करने के बाद एक होमो SAPIENS अपने पूरे ग्रुप के लोगों को यह बता सकता था कि वहां पर कोई शेर आ गया है या हाथियों का झुंड आ गया है, वहां हमें नहीं जाना है। और यही काम होमो इरेक्टस अपनी हिस्ट्री में नहीं कर पाए, इसलिए वह विलुप्त होते गए। लैंग्वेज और डिस्कवरी ऑफ फायर की सहायता से होमो SAPIENS अपने से ज्यादा ताकतवर और बड़े जानवरों को मारने लगे और धीरे धीरे वह फूड चेन के बादशाह बन गए और अब उन्हें कम से कम कोई भी मार के खा नहीं सकता था। होमो SAPIENS का अफ्रीका से दूसरी जगह पर माइग्रेशन उनके लिए मेनली फायर की डिस्कवरी होने के बाद ही हुआ था। अब वह धीरे धीरे बढ़ते हुए यूरोप और रशिया के ठंडे इलाकों में पहुंच गए। होमो SAPIENS ने इन ठंडे इलाकों में रहने वाले बड़े बड़े हाथियों, जिन्हें मैमथ भी कहा जाता था, का धीरे धीरे शिकार करना चालू कर दिया। वो इन जानवरों के मांस को पकाकर खाने और इनकी स्किन को ठंड से बचने के लिए पहना करते थे और इस तरह से धीरे धीरे मैमथ की पूरी की पूरी स्पीसीज ही गायब हो गई। इसके बाद होमो SAPIENS रशिया के ठंडे इलाकों से आगे बढ़कर अमेरिका के अलास्का और उसके बाद अलास्का से बढ़कर नॉर्थ अमेरिका और वहां से आगे बढ़कर साउथ अमेरिका तक पहुंच गए। इन सभी जगह में जहां जहां पर भी होमो SAPIENS ने धीरे धीरे पहुंचना चालू किया, उन इलाकों की कई सारी स्पीसीज विलुप्त होती चली गई। इस तरह से होमो SAPIENS के कॉग्निटिव डेवलपमेंट के साथ ही इंसान इस पूरे प्लेनेट का बादशाह बन चुका था। कॉग्निटिव रिवॉल्यूशन के बाद जो अगला रिवॉल्यूशन होमो SAPIENS की लाइफ में आया उसे कहते हैं एग्रीकल्चरल रिवॉल्यूशन। इस रिवॉल्यूशन की शुरुआत भी प्लेनेट के कई हिस्सों में लगभग एक ही समय पर हुई थी। यह सभी वह प्लेसेस थीं जहां पर खेती करने के लिए इंपॉर्टेंट एनिमल्स आसानी से मिल जाते थे, जैसे cow, buffalo, pigs. North America में कॉर्न, साउथ अमेरिका में पोटैटो अफ्रीका में मिलेट्स, यूरोप में व्हीट और चाइना में राइस उगाया जाने लगा। एग्रीकल्चरल रिवॉल्यूशन के कुछ सालों के बाद ही सारे होमो SAPIENS हंटिंग को छोड़कर खेती करने लगे। अब चूंकि खेती करने के लिए ज़मीन का बड़ा हिस्सा चाहिए होता है और खेती करने में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स भी आती थीं, इसलिए होमो SAPIENS एक निश्चित स्थान पर रहने के लिए घर बनाने लगे। अब घर मिल जाने के बाद SAPIENS बच्चे भी ज़्यादा पैदा करने लगे, जिससे उनकी पॉपुलेशन भी धीरे धीरे बढ़ने लगी। पहले के समय में जब हंटिंग करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह भटकना पड़ता था, तब बच्चों को पालना बहुत मुश्किल हुआ करता था, पर अब घर आ जाने के बाद यह काम काफ़ी ज़्यादा आसान हो गया था। एग्रीकल्चरल रिवॉल्यूशन ने होमो SAPIENS की लाइफ को पहले से ज़्यादा मुश्किल बना दिया। इसके चार मेन रीज़न थे। पहले SAPIENS मांस और फ्रूट खाया करते थे, जिससे उन्हें सारे न्यूट्रिएंट्स मिल जाया करते थे, पर अब वह कुछ स्पेशल तरह की क्रॉप्स को ही खा पाते थे, जिनमें मेनली गेहूं हुआ करता था, जिससे उन्हें न्यूट्रिएंट की भी कमी होने लगी। पहले SAPIENS को मौसम में बदलाव से ज़्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन चूंकि खेती में मौसम का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, इसलिए इसमें होने वाले बदलाव से भी उन्हें फर्क पड़ने लगा। इसके अलावा पहले हंटिंग के टाइम पर होमो SAPIENS सिर्फ वीक में तीस घंटे ही काम किया करते थे, लेकिन एग्रीकल्चर में होमो SAPIENS को वीक में साठ घंटे काम करना पड़ता था और खेती करने वाले जानवरों के संपर्क में आने से उनमें बीमारियां भी फैलने लगी। अब यहाँ सवाल उठता है कि अगर एग्रीकल्चर के इतने ज़्यादा डिसएडवांटेज थे तो फिर वापस से ह्यूमन हंटिंग और गैदरिंग वाले माहौल में क्यों नहीं चले गए? तो इसका जवाब है, एग्रीकल्चरल रिवॉल्यूशन कई हजार सालों में पीढ़ी दर पीढ़ी हुआ था और SAPIENS को खेती करने की आदत पड़ चुकी थी, इसलिए वह वापस अपने पुराने हंटिंग गैदरिंग वाले माहौल में नहीं जा सकते थे। एग्रीकल्चरल रिवॉल्यूशन के कारण बढ़ने वाली पॉपुलेशन ने होमो SAPIENS को बड़ी प्रॉब्लम में डाल दिया। पहले SAPIENS के ग्रुप छोटे होते थे, जिसमें लोग एक दूसरे से आसानी से कॉपरेट कर लेते थे, पर अब SAPIENS के ग्रुप बहुत बड़े बड़े होने लगे और उन्हें आपस में तालमेल बैठाने में दिक्कत आने लगी। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए होमो SAPIENS ने इमेजिन्ड रियलिटी का आविष्कार करना चालू कर दिया। मतलब ऐसी चीजों को फॉलो करना चालू कर दिया जो रियल में होती ही नहीं थी, जैसे रिलीजन, गॉड, लॉज। अब होमो SAPIENS दो तरह की रियलिटी में जीने लगा, एक इमेजिन्ड रियलिटी और एक ऑब्जेक्टिव रियलिटी। इमेजिन्ड रियलिटी में गॉड, नेशन, लॉज आते थे और ऑब्जेक्टिव रियलिटी में रिवर, ट्रीज, नेचर, एनिमल्स आते थे। पर धीरे धीरे हुआ यह कि होमो SAPIENS इमेजिन्ड रियलिटी को ऑब्जेक्टिव रियलिटी से ज्यादा मानने लगा। SAPIENS की तादाद बढ़ने और उनके घर बनाने से उनके बीच में जमीन को लेकर लड़ाइयाँ होने लगी। उनके बीच होने वाली इन फाइट्स को रोकने के लिए आर्मी बनाई गई और आर्मी को मैनेज करने के लिए उनका एक हेड बनाया गया जिसे बादशाह या किंग कहा जाने लगा। अब आर्मी चूंकि सिर्फ लड़ाइयां रोकने का काम करती थी, इसलिए उनके खर्चे के लिए लोगों से टैक्स लिया जाने लगा अब धीरे धीरे पॉपुलेशन और बढ़ने लगी, इसलिए लोगों में होने वाले विवादों को रोकने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन और कानून बनाए गए और धीरे धीरे समाज में राजा, मंत्री, सिपाही, वर्कर्स इस तरह की हायरार्की डेवलप हो गई। बुक में अगला पार्ट आता है यूनिफिकेशन ऑफ ह्यूमंस का। जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती गई वैसे वैसे लोगों के कई ग्रुप बनते गए, पर वे अलग अलग कल्चर फॉलो करते थे। धीरे धीरे इन कल्चर को मिला करके एम्पायर बनने लगे और इनके बाद कई छोटे छोटे एम्पायर मिल करके बड़े मेगा एम्पायर बन गए। पर इन मेगा एम्पायर्स में लोगों को एक साथ रखने के लिए ऐसे माध्यमों को खोजा गया जो अलग अलग कल्चर फॉलो करने वाले लोगों को एक साथ रख सकें। तो उस समय ऐसे तीन माध्यम निकल करके आए जो आज तक दुनिया में पाए जाते हैं। इनमें से पहला था पैसा, दूसरा पॉलिटिक्स और तीसरा धर्म। एक एक करके इनकी बात करते हैं। पहला पैसा। दुनिया में कोई इंसान किसी भी कल्चर को क्यों ना मानता हो, पर पैसे को सभी पाना चाहते हैं। शुरुआत में व्यापार करने के लिए बार्टर सिस्टम आया, जिसमें हम एक चीज को दूसरी चीज से बदलकर अपनी जरूरत की चीजें दूसरे लोगों से ले लिया करते थे। लेकिन धीरे धीरे बार्टर सिस्टम में भी कई खामियां सामने आई। आज से लगभग तीन हजार साल पहले लोगों ने अपनी चीजें खरीदने के लिए मुद्राओं को विकसित किया। पहले किसी कीमती धातु के टुकड़े को मुद्रा के रूप में यूज किया जाता था। इसके बाद सोने और चांदी के सिक्कों ने इनकी जगह ले ली, जिन पर उस एम्पायर के राजा की इमेज हुआ करती थी और इन सिक्कों को राजा की मर्जी से ही बनाया जा सकता था। इसके बाद आधुनिक समय में पेपर के रूप में पैसों का लेन देन होने लगा, जिस पर उस एम्पायर की गवर्नमेंट का कंट्रोल होता था। इसके बाद आता है पॉलिटिक्स। जब बड़े बड़े एम्पायर बने तो अलग अलग कल्चर के लोगों को एम्पायर के राजाओं ने अपने लॉज और एडमिनिस्ट्रेशन को फॉलो करने के लिए कहा। इस तरह से उन लोगों के अपने छोटे छोटे कल्चर धीरे धीरे समाप्त हो गए और कई जनरेशन बाद लोगों को उनके अपने कल्चर याद भी नहीं रहे। और उन एम्पायर के खत्म हो जाने के बाद भी आज तक वह लोग उस एम्पायर के कल्चर को ही फॉलो कर रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर देखें तो सऊदी अरब से मुस्लिम कल्चर आने के पहले पश्चिमी एशिया के कई देश जैसे इराक, ईरान, यमन जैसे देशों में सबका अपना अपना कल्चर होता था। लेकिन सत्रहवीं शताब्दी में अरब मुस्लिम सभ्यता के आ जाने पर यह सभी लोग मुस्लिम सभ्यता को फॉलो करने लगे। लेकिन आज अरब मुस्लिम सभ्यता के खत्म हो जाने के कई साल बाद भी वहां के लोग मुस्लिम सभ्यता को ही फॉलो करते हैं। इसका एक और एग्जाम्पल देखें तो भारत में अंग्रेजों ने कई वर्षों तक शासन किया और यहाँ के लोगों को जबरदस्ती अपना कानून, अपनी सभ्यता और अपनी लैंग्वेज को मानने पर मजबूर किया। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के आज़ाद होने के बाद भी आज भी हम इंग्लिश लैंग्वेज, अंग्रेजों का ही कानून सिस्टम और उनका एडमिनिस्ट्रेशन को फॉलो कर रहे हैं। अब बात करते हैं धर्म ने एक एम्पायर के लोगों को एक साथ रखने में किस तरह से अपना काम किया। जब इंसानों ने खेती करना चालू किया तो वह क्लाइमेट पर बहुत ज़्यादा डिपेंड हो गए। अक्सर उनकी फसल खराब हो जाती थी या बारिश नहीं होती थी। इन सब से बचने के लिए होमो SAPIENS ने इमेजिनरी गॉड का आविष्कार किया। पहले यह गॉड ऑब्जेक्टिव चीजों जैसे कि रिवर गॉड, रेन गॉड या फिर क्लाइमेट गॉड के रूप में होते थे और यह गॉड नेचर से रिलेटेड होते थे। पर जैसे जैसे ह्यूमंस की पॉपुलेशन बढ़ने लगी वैसे वैसे इन गॉड्स की संख्या भी बढ़ती गई और धीरे धीरे ऐसा समाज पनपने लगा जहां पर कई गॉड्स को मानने वाले लोग एक साथ रहने लगे। इस तरह की सभ्यता को पॉलीथिज्म कहते हैं। मोनोथिज्म मतलब एक ऐसा समाज जो एक ही गॉड को मानता है। पॉलीथिज्म मतलब ऐसा समाज जहां पर लोग अपने अपने धर्म के गॉड को मानते हैं। मोनोथेस्टिक रिलीजन का उदाहरण है मुस्लिम सभ्यता और ईसाई सभ्यता। मतलब इस धर्म के मानने वाले लोग अपने धर्म को ही फैलाने में विचार रखते हैं। इसके बाद कुछ ऐसे धर्म का भी जन्म हुआ जो भगवान से ज्यादा नेचुरल लॉज को फॉलो करने में विश्वास करते थे, जैसे बुद्धिज्म और जैनिज्म। बड़े बड़े एम्पायर्स में आपस में कॉपरेट करने के लिए लोगों ने इन गॉड्स और रिलीजन के काल्पनिक होने के बावजूद इन पर भरोसा करना जारी रखा और आज तक भरोसा करते आए हैं। पर आज के समय में इन धर्म के अलावा कई और बड़ी विचारधाराएं बन गई हैं जो लोगों को एक साथ जोड़कर रखती हैं, जैसे नेशनलिज्म, कम्युनिज्म और कैपिटलिज्म। उदाहरण के लिए जब भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक क्रिकेट मैच होता है और हम भारतवासी जब उस मैच को देखने जाते हैं तो उसमें प्रेजेंट हर एक इंडियंस को हम पर्सनली नहीं जानते हैं, लेकिन फिर भी हम सभी इंडियन बैट्समैन के द्वारा चौके छक्के लगाए जाने पर एक साथ खुश होते हैं। यह कहलाती है नेशनलिज्म की विचारधारा। अब बात करते हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिवॉल्यूशन, साइंटिफिक रिवॉल्यूशन की। साइंटिफिक रिवॉल्यूशन के पहले तक लोग अपने धर्म की बातों को ही सब कुछ मानते थे। वह मानते थे कि जो हमारा रिलीजन हमें सिखाता है बस वही सही है और उससे ज़्यादा और कुछ दुनिया में है ही नहीं। पर जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ा, सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी आते आते यह धारणा चेंज होने लगी और यूरोप दुनिया के साइंटिफिक रिवॉल्यूशन का केंद्र बन के सामने आने लगा। यूरोप के लोगों ने इस बात को माना कि हम ह्यूमंस इस ब्रह्मांड की सारी बातों को नहीं जानते हैं और हमें दुनिया को और एक्सप्लोर करना चाहिए। इसके साथ ही यूरोप के ऐसे लोग जिनके पास पैसे ज़्यादा होते थे, वह लोग इन साइंटिफिक डिस्कवरीज को करने के लिए लोगों को पर्याप्त फंडिंग प्रोवाइड करते थे और देखते थे कि इन लोगों को पैसों की कोई कमी न होने पाए। यूरोप के लोग पहले चीजों को ऑब्जर्व करते और उसके बाद उनका कंक्लूजन और कंक्लूजन से हाइपोथेसिस बनाने लगे। Sir Isaac Newton, Galileo Galilei, Francis Bacon जैसे कई बड़े साइंटिस्ट ने इस समय इन्हीं मेथड्स का यूज करके बड़ी बड़ी डिस्कवरीज की। पर यूरोप के लोग नई नई खोज करने के लिए इससे भी कहीं ज्यादा क्यूरियस थे।
वह दुनिया में क्या हो रहा है और कहाँ पर कौन सी चीजें हैं यह जानने के लिए बहुत ज्यादा उत्सुक थे। इसके लिए यूरोप के जो बड़े धनवान लोग होते थे उन्होंने कई लोगों को अपॉइंट किया और उन्हें दुनिया के कई अलग अलग जगहों पर खोज करने के लिए भेज दिया। इन्हीं में से एक था कोलंबस, जिसे स्पेन के राजा ने इसी तरह की दुनिया की खोज करने के लिए भेजा था। कोलंबस ने अपनी यात्रा में अमेरिका की खोज की और अमेरिका के रिसोर्सेज को यूज करके स्पेन उस समय बहुत ज्यादा अमीर बन गया था। कोलंबस की अमेरिका की खोज के बाद नए नए कंटिनेंट्स को खोजने का काम और ज्यादा पॉपुलर हो गया और यूरोप के कई और राजा और यहाँ तक कि सामान्य इंसान भी दुनिया की खोज में निकल पड़े और इस तरह से यूरोप दुनिया का बेताज बादशाह बन चुका था। वहाँ न केवल चीजों को खोजने वाले बड़े बड़े साइंटिस्ट थे बल्कि एक साथ कई देशों पर शासन करने वाले किंग्स भी हुआ करते थे। नई चीजों को खोजने और दुनिया को एक्सप्लोर करने की कैपेबिलिटी ऐसा नहीं है कि एशियाई लोगों जैसे कि इंडिया या चाइना में नहीं थी, पर एशिया के लोग सामान्यतया अपने देश से बाहर जाना पसंद नहीं करते थे, इसलिए वो नई नई डिस्कवरीज करने में यूरोप से कहीं पीछे रह गए। अब बात करते हैं अंतिम रिवॉल्यूशन, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की। इंसान सबसे पहले अपनी एनर्जी की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए सूरज पर डिपेंड रहता था, पर डिस्कवरी ऑफ फायर के बाद इंसान आग जलाकर वहां से एनर्जी गेन करने लगा। इसके बाद लकड़ी की जगह पर कोयला एनर्जी का सोर्स बन के सामने आया। पर जैसे ही सत्रह सौ छिहत्तर में ब्रिटिश साइंटिस्ट जेम्स वाट ने स्टीम इंजन की खोज की, मानो कि ह्यूमंस की पूरी दुनिया ही बदल गई। स्टीम इंजन के आविष्कार के साथ ही हीट एनर्जी को गति में बदल पाना पॉसिबल हो पाया और इस गति से बड़ी बड़ी मालगाड़ियां चलने लगी, जिनके कारण बहुत बड़ी मात्रा में सामानों को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचा पाना पॉसिबल हो पाया और इन सामानों को बड़ी मात्रा में बनाने के लिए बड़े बड़े कारखाने और फैक्ट्रीज लगना चालू हो गई। इन फैक्ट्रीज में बहुत बड़ी मात्रा में लोगों को जॉब मिलने लगे। आज की सभ्यता जिसमें हम सभी लोग अपनी लाइफ जीते हैं, उसका टाइम टेबल इस इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन में ही तय किया गया था। प्रोडक्शन और बिजनेस में यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए घड़ी का आविष्कार किया गया। नाइन टू फाइव जॉब भी इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की ही then है। लोगों को जॉब तक पहुंचाने के लिए कई तरह के ट्रांसपोर्ट के सिस्टम बनाए गए। पर समय के साथ एक नई समस्या जो सामने आने लगी वह थी कि इन बड़ी मात्रा में बनाए गए सामानों को खरीदेगा कौन, क्योंकि फैक्ट्री में ज्यादातर काम करने वाले लोगों की सैलरी इतनी नहीं होती थी कि वह इन चीजों को अफोर्ड कर पाए। इसलिए इस समस्या को खत्म करने के लिए बैंक्स बनाए गए। बैंक लोगों को इन सामानों को खरीदने के लिए उधार दिया करते थे, जिन्हें क्रेडिट कहा जाने लगा। इसका मतलब है कि आपके पास अगर किसी चीज को खरीदने के लिए पैसे नहीं है तो भी आप उस चीज को बैंक द्वारा दिए गए उधार से खरीद सकते हैं और बाद में बैंक के उधार को धीरे धीरे आप अपनी सैलरी से चुका सकते हैं। इस तरह से समाज में बैंकिंग सिस्टम को लाया गया। क्रेडिट में लोगों को सामान खरीदने की आदत बनाने के लिए समाज में एक नया सिस्टम कंज्यूमर और कस्टमर को डेवलप किया गया और एक नई फिलॉसफी कंज्यूमरिज्म को लाया गया। तरह तरह के मार्केटिंग के तरीकों और फैशन को ला करके लोगों की साइकोलॉजी को बदला गया। पर अभी भी कंज्यूमरिज्म के आगे एक बहुत बड़ी परेशानी थी और वह थी कई हजार सालों से चली आ रही लोगों की जॉइंट फैमिली में रहने की आदत। जॉइंट फैमिली में रहने वाले लोग चीज़ों को आपस में शेयर करते थे, इसलिए एक ही प्रोडक्ट से कई लोगों का काम चल जाता था। और एक और बात थी कि जब भी हमें कोई नई चीज़ लेनी होती थी तो जॉइंट फैमिली में रहने वाले लोग अपनी अलग अलग राय देते थे, जिससे लोग नई आदतों और नई चीज़ों को अपनाने का आइडिया ड्रॉप कर देते थे। मानव सभ्यता के जॉइंट फैमिली वाले स्ट्रक्चर को तोड़ने की जिम्मेदारी वहां की गवर्नमेंट ने ली। गवर्नमेंट ने जगह जगह पर हॉस्पिटल, पुलिस स्टेशन और स्कूल बनाए। पहले लोगों के हेल्थ, सिक्योरिटी और एजुकेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी कम्युनिटी या जॉइंट फैमिली की हुआ करती थी। लोगों को लगता था कि हम साथ में रहेंगे तो हम पर ना तो कोई हमला कर पाएगा और हमारे बीमार पड़ने पर हमारी देखभाल भी लोग अच्छे से कर लेंगे। लेकिन जैसे ही जगह जगह पर स्कूल, पुलिस और हॉस्पिटल बनने लगे, लोगों ने सोचा अब तो यह हमें वहां भी यह सुविधाएं आसानी से मिल जाएंगी। इस तरह से लोग अपनी जॉइंट फैमिली को छोड़ करके अपने छोटे परिवार या न्यूक्लियर फैमिली के साथ दूर दूर जाकर रहने लगे। हैप्पीनेस आज और कल। yuval noah harari लिखते हैं कि करीब पच्चीस लाख साल के डेवलपमेंट के बाद भी हमारे सामने एक सवाल आता है कि क्या होमो SAPIENS खुश हैं? अफ्रीका के ऐप से डेवलप करके हम आज अपने मोबाइल में बैठ करके वीडियो देख रहे हैं और ना जाने कितने दूर बैठे शख्स की बातें सुन रहे हैं, लेकिन फिर भी हमारे सामने वही सवाल आता है कि क्या हम खुश हैं? हमने कम्युनिकेशन के बड़े बड़े साधनों, मोबाइल, लैपटॉप को डेवलप कर लिया है, लेकिन इमोशनली आज भी हम अपने आप को कई बार अकेला महसूस करते हैं। देखिए, हम ह्यूमंस का बेसिक नेचर वही तीन लाख साल पुराने हंटर गेदर वाला ही है, पर आज हम उस नेचर के विपरीत जाकर नाइन टू फाइव जॉब करने वाले एक सिस्टम मैन बन चुके हैं। अभी तक हमारा जितना भी डेवलपमेंट हुआ है वह सभी नेचुरल तरीके से होता आया है, लेकिन दुनिया में आ चुकी nano technology, D N A modification, genetic engineering, इन सब तरीकों से हमारे इवोल्यूशन के तरीके आगे आने वाले समय में बदल सकते हैं और हम ह्यूमन से सुपर ह्यूमन भी बन सकते हैं। लेकिन सवाल वही है, क्या इन तरीकों से होमो SAPIENS को हैप्पीनेस मिलेगी?
तो दोस्तों इस तरह से हमने इस वीडियो में देखा कि किस तरह से डिस्कवरी ऑफ फायर ने हमें पावर दिया, एग्रीकल्चर ने हमें और अधिक भूखा बना दिया, पैसे ने हम सभी को जीने का पर्पस दिया और साइंस ने हमें और अधिक खतरनाक बना दिया। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। ध्यान दीजिएगा, इस वीडियो को मैं समराइज नहीं कर रहा हूं क्योंकि ऑलरेडी यह वीडियो काफी ज्यादा लंबा हो गया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और अच्छा सा कमेंट जरूर कर दीजिएगा। जल्द ही मिलता हूं दोस्तों आपसे एक नए वीडियो में एक नई बुक की समरी के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों।